Hello students, goodwill third हमारा सब टॉपिक शुरू हो गया है। इस केस में सैक्रिफाइसिंग रेशियो जो है वो नेगेटिव में आएगा। देखने में नॉर्मल क्वेश्चन ही लगेगा, जब तक हम सैक्रिफाइसिंग रेशियो नहीं निकालेंगे तब तक हमें नहीं पता चलेगा कि वो नेगेटिव आ रहा है और हमें कुछ चेंजेस करने हैं। journal entry में थोड़ा बहुत चेंज आएगा, उस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। अब हम क्वेश्चन से ही समझेंगे कि कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे और कैसे उसे सॉल्व करेंगे। B and C are in partnership sharing profit and losses in the ratio three is to one. हमें रेशियो दिया हुआ है three is to one. They admit D into the firm, D paying a premium of rupees fifteen thousand. तो यहाँ हमें सिर्फ प्रीमियम दे रखा है, हमें कैपिटल की वैल्यू गिवन नहीं है, तो कैपिटल की वैल्यू नहीं गिवन तो उसे हम कंसीडर नहीं करेंगे। As between themselves B and C agree to share future profits equally. B और सी ने फ्यूचर प्रॉफिट्स को इक्वली शेयर किया है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आ जाता है। मैंने जब इससे पहले वाला टॉपिक आप लोगों को समझाया था change in profit sharing ratio, उसमें हमने इस टाइप के क्वेश्चन किए थे, हमने न्यू रेशियो भी निकाला था। अगर आप लोग को याद हो, अगर हमारे, अ, क्वेश्चन में दो रेशियो दिए हैं, थ्री इज टू वन भी दिया है और इक्वली भी दिया है, तो हम कंसीडर करेंगे न्यू रेशियो निकालने के लिए वन इज टू वन को। दैट मीन्स हमें न्यू रेशियो निकालने के लिए वन इज टू वन से लेके न्यू रेशियो निकालना है एंड देन हम सैक्रिफाइसिंग रेशियो कैलकुलेट करेंगे। तो पहले जो हमें काम करना है वो है हमें न्यू रेशियो कैलकुलेट करना है। तो हम न्यू रेशियो कैलकुलेट कर लेते हैं। पहले हम वन में से नए partner का शेयर माइनस करेंगे, one minus one by three, ये आ गया टू बाई थ्री। अब two by three into one by two, क्योंकि बी का शेयर भी वन बाई टू है, two by three into one by two equally share कर रहे हैं, ये भी वन बाई थ्री है, और डी का शेयर भी हमें गिवन है वन बाई थ्री। तो हमारा न्यू रेशियो आ गया है one is to one is to one. अब ओल्ड रेशियो हमें क्वेश्चन में गिवन है, ओल्ड रेशियो है थ्री इज टू वन। हमें पता है कि Goodwill को हमें सैक्रिफाइसिंग रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करना होता है, तो पहले हम सैक्रिफाइसिंग रेशियो कैलकुलेट कर लेंगे। तो हमारा सैक्रिफाइसिंग रेशियो होता है ओल्ड माइनस न्यू। तो हम कैलकुलेट कर लेते हैं three by four minus one by three and one by four minus one by three. तो हम एलसीएम लेंगे, ये आ रहा है फाइव बाई ट्वेल्व और ये देखिए three minus four by twelve, इसका आंसर आ गया हमारा माइनस का वन बाई ट्वेल्व। तो ये हमें पता चल गया हमारा सैक्रिफाइसिंग रेशियो माइनस में आ गया, दैट मीन्स हमारे एंट्रीज में कुछ ना कुछ चेंज तो होना है। अब हम एंट्री बनाते हैं। अगर हम फर्स्ट एंट्री की बात करें तो फर्स्ट एंट्री में कोई चेंज नहीं आएगा, सिर्फ नया partner कैपिटल नहीं लेके आया तो आप कैपिटल मत लिखिए, ठीक है। तो हमारी एंट्री होती है cash account debit to D's capital to premium. अब वो कैपिटल लाया नहीं है तो हम डीज कैपिटल नहीं लिखेंगे, हम सिर्फ एंट्री बनाएंगे cash account debit to premium for Goodwill.
कितना है प्रीमियम? है पंद्रह हज़ार। फाइन, ये बन गया। अब एक चीज़ ध्यान रखिए, इस चैप्टर में भी माइनस में आ रहा है, नेक्स्ट चैप्टर्स में भी, आगे के जितने चैप्टर्स हैं उनमें भी ऐसे ही रेशियोज माइनस में आएंगे। तो हमें याद ये रखना है, जिस भी partner का रेशियो माइनस में आया उसे ऑपोजिट करना है। हम ये याद नहीं करेंगे कि डेबिट करना है या क्रेडिट करना है, क्योंकि किसी चैप्टर में डेबिट करना है, किसी में क्रेडिट करना है, तो हम कंफ्यूजन क्रिएट करने वाला नहीं ट्रिक यूज़ करेंगे। हम क्या याद रखेंगे, सारे चैप्टर्स में अगर कोई भी रेशियो माइनस में आता है ऑपोजिट करना है। मतलब हमारी सेकेंड एंट्री अगर बनती है premium for goodwill debit to B to C, अब सी अगर माइनस में आ गया है तो उसे टू में लिखने के बजाय डेबिट में लिख देंगे। तो हमारी एंट्री बनेगी premium for goodwill debit, C's capital account debit to A's capital account. ठीक है, अब प्रीमियम फॉर Goodwill जो हमारी अमाउंट आएगी, प्रीमियम फॉर Goodwill की अमाउंट आ जाएगी हमारी फिफ्टीन थाउजेंड। अब हमें ये नहीं पता हमें सी में क्या लिखना है। अब सी में लिखने के लिए हमें थोड़ी सी कैलकुलेशन और करनी पड़ेगी। क्या कैलकुलेशन होगी? हमें टोटल Goodwill कैलकुलेट करनी पड़ेगी। ठीक है, टोटल Goodwill कैसे आएगी? जो डी की Goodwill है पंद्रह हज़ार, देखो डी की Goodwill है पंद्रह हज़ार, डी का शेयर है वन थर्ड, वन थर्ड मतलब एक चीज़ के तीन हिस्से किए तो एक हिस्सा पंद्रह हज़ार है। हमें पूरा चाहिए कि टोटल कितना है वो जिसके हमने तीन हिस्से किए हैं। तो हम टोटल Goodwill कैसे निकालेंगे? फिफ्टीन थाउजेंड इंटू उसके शेयर का रेसिप्रोकल। तो कितनी आ गई वैल्यू हमारी? फोर्टी फाइव थाउजेंड। अब इस फोर्टी फाइव थाउजेंड में ये वन बाई ट्वेल्व जो है वो हम मल्टीप्लाई कर देंगे। जितना आंसर माइनस में आया है उसे मल्टीप्लाई करना है यहाँ पे। और हमेशा कौन सी Goodwill से मल्टीप्लाई करना है? टोटल Goodwill से। टोटल Goodwill क्वेश्चन में दी होगी तो आसान हो जाएगा, नहीं दे रखी है तो कैसे निकालोगे? जो नए partner की Goodwill है इनटू उसके शेयर का रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल मतलब उल्टा करना है उसका, थ्री अपॉन वन। तो हम ये कैलकुलेट कर लेते हैं कितना आ रहा है, थ्री सेवन फाइव ज़ीरो। तो यहाँ अमाउंट आ जाएगी थ्री सेवन फाइव ज़ीरो। दोनों का टोटल करके हम ए में लिख देंगे, ये आ जाएगा एटीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी। मैं एक बार दोबारा बता देती हूँ, पहले हमें क्वेश्चन में ओल्ड और न्यू रेशियो दिया होगा, हम सैक्रिफाइसिंग निकालेंगे। अगर कोई partner माइनस में आता है तो पहली बात तो वो एंट्री में ऑपोजिट हो जाएगा, ठीक है, उल्टा कर देना है उसे एंट्री में। डेबिट हो रहा होगा तो क्रेडिट कर दो, क्रेडिट हो रहा होगा तो डेबिट कर दो।
अमाउंट कैसे निकालोगे? अमाउंट के लिए टोटल Goodwill चाहिए। क्वेश्चन में अगर टोटल Goodwill गिवन है तो बहुत अच्छी बात है, इजी हो जाता है। नहीं गिवन तो पहले कैलकुलेट करो। कैसे कैलकुलेट करोगे? नए partner का शेयर और Goodwill और उसके शेयर के रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई कर दोगे तो टोटल Goodwill आ जाएगी। उसे मल्टीप्लाई करना है जितना आंसर हमारा माइनस में आया है उससे। तो हमारा आंसर माइनस में आया वन बाई ट्वेल्व, तो हमने वन बाई ट्वेल्व से उसे मल्टीप्लाई करना है। जो आंसर आएगा वो एंट्री में पुट किया, इन दोनों को प्लस किया, ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, एक और क्वेश्चन इस टाइप का करके देखेंगे हम। Anu and Bhagwan were partners in a firm sharing profits and losses in the ratio three is to one. Goodwill appeared in the books as four lakh forty. अब goodwill appeared in the books concept दोबारा से देखिए, अपीयर्ड इन द बुक्स मतलब ओल्ड Goodwill है, इसकी अलग एंट्री हमें बनानी है। Raja was admitted to the partnership. The new profit sharing ratio among Anu, Bhagwan and Raja is two is to two is to one. Raja brought 1 lakh for his capital and necessary goodwill. Goodwill of the firm is two lakh fifty thousand. तो ओल्ड और न्यू रेशियो हमें मिल गया है। पहले तो हम सैक्रिफाइसिंग निकाल लेते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन डिफिकल्ट वाला है या आसान वाला है। तो ओल्ड रेशियो हमारा थ्री इज टू वन है, न्यू रेशियो हमारा two is to two is to one है। So three by four minus two by five, one by four minus two by five, ये हो गया fifteen minus eight, seven by twenty, five minus eight minus three by twenty. तो आ गया हमारा आंसर माइनस में, हमें दिख गया सैक्रिफाइसिंग रेशियो माइनस में आ गया है, इसका मतलब डिफिकल्ट वाला क्वेश्चन है। तो पहले हम क्या करेंगे, पहले तो हम जो Goodwill appeared in the books है उसकी एंट्री बना लेते हैं। ये हमारी ओल्ड Goodwill है, इसकी एंट्री अलग बनती है। ओल्ड Goodwill हमारा लॉस होता है, इसको हमने Chapter 3 में भी कवर किया है इस एंट्री को। अगर आपको याद नहीं आ रही है एक बार उस वीडियो को दोबारा देखिए, ठीक है। मैं यहाँ पे आपको एंट्री बता रही हूँ। सो हमारी एंट्री हो जाएगी Anu's capital account debit, Bhagwan's capital account debit to Goodwill. अब Goodwill है फोर लाख फोर्टी थाउजेंड, इसे हम बांटेंगे ओल्ड रेशियो में। तो ओल्ड रेशियो मतलब मैं यहाँ लिख देती हूँ old ratio, old Goodwill old ratio में ही बटेगी हमेशा। तो ये आ जाएगा three lakh thirty thousand, one lakh ten thousand, ठीक है। ये हमारी ओल्ड Goodwill डिस्ट्रीब्यूट हो गई। सेकेंड एंट्री हम बनाएंगे जो नया partner कैपिटल लेके आया है और Goodwill लेके आया है, उस एंट्री में कोई चेंज नहीं आएगा। Cash account debit to Raja's capital account To premium for goodwill. So वो कैपिटल लेके आया है एक लाख और गुडविल हमें कैलकुलेट करनी है। कैपिटल वो एक लाख लेके आया है, गुडविल फर्म की गुडविल है, तो फर्म की गुडविल होती है तो हम partner का शेयर निकालते हैं two lakh fifty thousand into one upon five, ये अमाउंट आ जाएगी हमारी फिफ्टी थाउजेंड। ठीक है, तो ये आ गया फिफ्टी थाउजेंड, ऐड किया, कैश में आ गया वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब हमें एंट्री बनानी है। एंट्री बनती premium to A to B. Problem ये है बी माइनस में आ गया, दैट मीन्स बी को भी हमें क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा। ठीक है, so premium for goodwill debit, B's capital account debit to A's capital account. Premium for goodwill पचास हज़ार है। अब बी का अमाउंट निकालना है। इस क्वेश्चन में देखो आसान है क्योंकि गुडविल गिवन है, फर्म की गुडविल मतलब टोटल गुडविल हमें गिवन है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, हमें उसमें क्या करना है, सिर्फ थ्री बाई ट्वेंटी को मल्टीप्लाई कर देना है। Two lakh fifty thousand into three upon twenty, ये वैल्यू आ गई हमारी थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये पुट करेंगे बी में, दोनों का टोटल करके लिख देंगे हम ए में, ये आ गया एट्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो जब भी कोई partner माइनस में आएगा उसे ऑपोजिट करना, फर्म की गुडविल निकालना, जितना आंसर माइनस में आ रहा है उससे मल्टीप्लाई कर देना। ये तीन स्टेप लगाने हैं हमें अगर सैक्रिफाइसिंग रेशियो माइनस में आएगा। तो ये था हमारा third topic, third sub topic goodwill का। अभी हमारे तीन सब टॉपिक और बचे हुए हैं इसमें जो हम आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे। Thank you.